वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला फ्री टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिए।
UKPSC की तरफ से फाइनली अपर सबॉर्डिनेट यानी प्रवर अधीनस्थ सेवा परीक्षा का ऑफिशियल नोटिस जारी कर दिया गया है। विज्ञापन संख्या ये ऑफिशियल है, आप देख सकते हैं, और इसमें तिथियां बताई गई, जरूरी तिथियां यहाँ पर नोट करिए। मॉडिफिकेशन की अंतिम तारीख 9 अप्रैल है, लेकिन फाइनल पेमेंट करने की अंतिम तारीख और फॉर्म भरने की अंतिम तारीख 3 अप्रैल है, इसको ध्यान रखिएगा। 3 अप्रैल से पहले आप लोग फिलअप कर लीजिए इसको, अदरवाइज लास्ट मिनट रश होती है, वेबसाइट भी बहुत अच्छी मेंटेन नहीं होती है किसी भी आयोग की, तो आपको समस्या हो सकती है। Uttarakhand जैसे राज्य में एक सौ नवासी अपर सबॉर्डिनेट की रिक्तियाँ निकाली गई हैं। यहाँ पर घटाई बढ़ाई जाने के लिए हर बार लिखा जाता है, लेकिन हमेशा रिक्तियाँ बढ़ती हैं, घटती रही हैं। तो ये एक सौ नवासी पोस्ट के लिए आप लोग फाइट करेंगे Uttarakhand वाले। इसके अलावा अदर स्टेट पीसीएस वाले भी एलिजिबल होते हैं, इसके लिए अप्लाई करते ही हैं। लेकिन इस बार कुछ बदलाव यहाँ पे किए गए हैं, स्टेट स्पेसिफिक चीज़ों को बढ़ाया गया है, इसमें उनका वेटेज बढ़ाया गया है। सबसे पहले हम चेंजेस के बारे में ही बात करेंगे। जैसे कि हम पहले बता चुके हैं कि परिशिष्ट दो में जो syllabus दिया हुआ है, pattern बेसिकली जो दिया हुआ है, परीक्षा योजना जो दी है, इसमें लिखा गया है कि प्रारंभिक परीक्षा वस्तुनिष्ठ प्रकृति की होगी, प्रश्न पत्र समान अध्ययन का 150 मार्क्स का 150 क्वेश्चंस वाला होगा और इसी से कट ऑफ आपका डिसाइड होगा। दो घंटे में जो पेपर होना है। सेकंड पेपर, द्वितीय पेपर, ये सी सैट पेपर है, ये आपका क्वालिफाइंग नेचर का पेपर है, इसमें 100 क्वेश्चंस होंगे, 33% इसमें लाना होता है। अब आप कहेंगे चेंज क्या हुआ उसमें, चेंज एक्चुअली syllabus में है। syllabus भी अगर आप पूरा पढ़ें तो आपको चेंज नहीं दिखेगा। चेंज सिर्फ इतना सा है, साइंस सेक्शन में लिखा गया है कि दैनिक अनुभवों पर आधारित प्रश्न भी होंगे। चेंज बेसिकली आपको क्वेश्चन पेपर में देखने को मिलेगा। यहाँ पर स्पष्ट रूप से पहले लिख दिया गया है कि Uttarakhand स्पेसिफिक न्यूनतम एक तिहाई प्रश्न इसमें पूछे जाएंगे। Uttarakhand राज्य के संदर्भ में अनिवार्य रूप से न्यूनतम, यानी हर हाल में 50 प्रश्न आपको Uttarakhand स्पेशल वाले फेस करने पड़ेंगे, और ज़्यादा भी हो सकते हैं, कम नहीं रहेंगे कुल मिला करके। जिन्हें नहीं समझ आया इस तरीके से समझिए। ये UKPSC ने अपना फॉरेस्ट गार्ड का पेपर कराया था, इसमें 40 प्रश्न पूछे थे भाग तीन में, 100 प्रश्नों का 100 अंकों का ये पेपर था। तो भाग तीन में Uttarakhand से संबंधित विविध जानकारी इन्होंने पूरा सेक्शन एक बनाया था, क्वेश्चन नंबर इकसठ से लेकर 100 तक। ऐसे ही UKPSC क्या करेगा, इसमें एक भाग बना देगा Uttarakhand की जानकारी, Uttarakhand सामान्य ज्ञान करके इसलिए उसमें लिखा होगा भाग में, और उसमें 50 प्रश्न होंगे। इस तरीके से आयोग पूछेगा। जबकि पहले क्या होता था, पहले ऐसे होता था कि रैंडम पेपर छपता था, जैसे सभी स्टेट पीसीएस का होता है, जैसे झारखंड में, तो उसमें तो एक सेपरेट पेपर ही देना पड़ता है स्टेट स्पेसिफिक। लेकिन जैसे UPPSC है उसमें यूपीजीके आती है, तो उसी पेपर में आती है prelims वाले में, सारे सब्जेक्ट होते हैं रैंडम, और उसी में यूपीजीके, यूपी करंट अफेयर के भी सवाल डले होते हैं। लेकिन इसमें क्या होगा कि एक अलग से सेक्शन होगा Uttarakhand स्पेसिफिक, आपको उसको आंसर करना पड़ेगा। हालांकि ऐसा कोई इसमें रूल नहीं रखा गया है कि पर्टिकुलर सेक्शन में आपको इतने प्रश्न सही करके ही आने हैं, लेकिन एक पर्टिकुलर सेक्शन आपको इस तरीके से देखने को मिलेगा एक पेपर, मतलब अपने UKPSC पेपर में prelims वाले में। इसमें 100 प्रश्न तो बाकी syllabus से होंगे, लेकिन 50 क्वेश्चन यहाँ पर Uttarakhand स्पेसिफिक इस तरीके से पूछे जाएंगे।
तो बाकी pattern prelims का वही रखा गया है, syllabus में मेजर कोई चेंज नहीं, नंबर ऑफ क्वेश्चन बढ़ा दिए गए हैं यूके स्पेशल के, हालांकि syllabus वही 2021 वाला, तो अब क्वेश्चन ज़्यादा आएंगे यूके स्पेशल वाले कंटेंट से। अभी मैं पूरा syllabus दिखाऊंगा तो और अच्छे तरीके से आप समझ पाएंगे। एक चौ-, एक चौथाई दंडात्मक यहाँ पे मार्किंग होगी, यानी कि निगेटिव मार्किंग होगी, ऋणात्मक मूल्यांकन जिसको बोलते हैं, और इसमें आपको one fourth negative marking face करनी दोनों ही पेपर्स में। अब मुख्य परीक्षा में आमूलचूल परिवर्तन किए गए। मुख्य परीक्षा में आप अगर pattern देखें, UKPSC की अगर आप तैयारी करते हैं तो आप इससे फैमिलियर महसूस कर रहे होंगे, क्योंकि UKPSC ऐसे ही pattern को 2023 से फॉलो कर रहा है, जिसमें सामान्य अध्ययन का पांचवां और छठा पेपर जो है स्टेट स्पेसिफिक होता है। Uttarakhand राज्य की जानकारी से एसोसिएटेड ये प्रश्न पत्र होगा पाँच और छः, जैसे UKPSC में यूपी स्पेशल प्रश्न पत्र होता है पाँच छः, वैसे ही यहाँ पर भी इन्होंने एमुलेट करने का प्रयास किया pattern को। बाकी समान हिंदी UKPSC में भी, भी 150 मार्क्स की होती है, हिंदी निबंध भी होता है UKPSC में, हालांकि उसको इंग्लिश में भी लिख सकते हैं। इसमें भी निबंध है, मतलब आप हिंदी में भी लिख सकते हैं, इंग्लिश में भी लिख सकते हैं। One fifty questions, one fifty marks sorry, और तीन घंटे का आपका लिखित पेपर होगा निबंध का और हिंदी का। हालांकि समान हिंदी के जो आ, मतलब कह सकते हैं syllabus है, उसमें अंतर आपको देखने को मिलेगा। syllabus छोटा सा है UKPSC का, जबकि इसमें syllabus थोड़ा सा ब्रॉड है। बाकी साक्षात्कार UKPSC में हंड्रेड मार्क्स का होता है, इसमें वन फिफ्टी मार्क्स का होता है। टोटल साढ़े सोलह सौ से आपको पोस्ट मिलेगी जो आप फिल करेंगे, प्रेफरेंस जिसको देंगे। तो ये ऑफिशियल नोटिफिकेशन से पढ़ करके मैं बता रहा हूँ, तो जो है इसमें आपको देखना पड़ेगा। मेजर चेंज जो prelims में है वो ये है कि सामान्य अध्ययन का जो पहला प्रश्न पत्र होगा जिससे cutoff डिसाइड होगा mains का, इसमें आपको पचास प्रश्न यहाँ पे यूके स्पेशल के फेस करने ही पड़ेंगे। अभी syllabus के विभिन्न बिंदुओं पर चर्चा करेंगे, यूनिट वाइज पूरा डिटेल में इसको ब्रेक डाउन करेंगे, और हमारा स्टडी मटेरियल कैसे इसमें हेल्प करेगा आपको स्टडी करने के लिए, सब मैं एक एक करके बताऊंगा यूनिट वाइज syllabus डिस्कशन में। अभी आगे की बात कर लेते हैं। डेली अगर आप छः घंटे मिनिमम की STRATEGY यहाँ पे बनाते हैं तो अभी भी UKPSC का prelims एग्जाम जो है क्लियर कर सकते हैं, इसका cutoff निकाल सकते हैं, mains के लिए एलिजिबल हो सकते हैं। अगर अभी भी आपने यूके स्पेशल कुछ भी नहीं पढ़ा है, आप UKPSC में एकदम पहली बार जाना चाह रहे हैं, तो study for civil services का जिन लोगों ने ग्रुप ज्वाइन किया आप आश्वस्त रहिए। जो भी स्टडी मटेरियल यहाँ पे दिया गया है, STRATEGY वीडियो जो ये बन रहा है, इसको आप पूरा देखिए, स्टडी मटेरियल उसी हिसाब से फॉलो करिए, प्रैक्टिस रिसोर्सेज हमारे फॉलो करिए, लगातार रिवीजन करिए, और जो गाइडेंस आपको ग्रुप में आगे मिलता रहेगा उसको अगर आप फॉलो करेंगे आप cutoff तक पहुंच सकते हैं। अभी भी अभी भी फॉर्म भरते के बाद से जो भी आपके पास समय बच रहा होगा इसमें cutoff prelims का निकाला जा सकता है अभी भी, अगर आप स्मार्ट तरीके से सिर्फ study for civil services के रिसोर्सेज को फॉलो करें तब। इस पूरे वीडियो में मैं यही बताऊंगा कि UKPSC का जो ये prelims है जीएस पेपर वन, आपको cutoff तक कैसे पहुंचना है, क्या STRATEGY रहेगी यहाँ पे, क्या स्टडी मटेरियल है, किस तरीके से हाल में UKPSC का ट्रेंड pattern रहा है और किस तरीके से UKPSC स्पेसिफिक तैयारी की जाती है। स्टार्ट कैसे करना है, मैंने बताया कि STRATEGY वीडियो सबसे पहले आपको देना देखना होता है जो ऑलरेडी आप लोग देख रहे हैं, फिर आपको सेकंड वीडियो दिया जाता है। पेड ग्रुप में स्टडी मटेरियल कैसे देखने वाला वीडियो वो आपको देखना पड़ता है, उसमें बेसिक बताया गया है, टेलीग्राम फीचर्स बताए गए हैं, पीडीएफ कैसे डाउनलोड होती है, कैसे प्रिंट होती है, ये सब है। स्टेप बाय स्टेप मैसेज ही आपके पेड ग्रुप में ही लगा हुआ देख पा रहे होंगे आप, उसमें यूनिट वाइज दिया हुआ इंडेक्स के फॉर्म में कि किस यूनिट के लिए क्या पीडीएफ दी गई है। कुल मिलाकर बात यह है कि study for civil services ने पूरे syllabus को आपको कंटेंट फॉर्म में दे दिया है। जितना भी syllabus में पॉइंट लिखे हुए हैं सारे के नोट्स आपके पास मौजूद हैं, हिंदी में अलग, इंग्लिश में अलग, और करंट अफेयर थोड़ा अपडेट करना पड़ेगा, आ, वो आपको ग्रुप में ही मिल जाएगा। अप्रैल फर्स्ट वीक तक आपको करंट अफेयर भी टोटल अपडेट होकर के मिल जाएगा जो आपको पढ़ना पड़ेगा।
तो स्टडी मटेरियल भी हमने पूरा topic wise आपको यूनिट वाइज दे दिया है। प्रैक्टिस रिसोर्सेज हमारे ऑलरेडी रनिंग है काफ़ी दिन से, उनका लाभ लीजिए आप। प्रैक्टिस रिसोर्सेज के रूप में PAID quiz लगातार चल रही है। टेस्ट सीरीज लेटेस्ट अपडेट के साथ आपको मिलेगी, क्योंकि पहले ये नहीं तय था कि पचास क्वेश्चन prelims में यूके स्पेशल के आएंगे ही आएंगे, पहले आप बीस से पच्चीस सवाल हुआ करते थे। तो टेस्ट सीरीज भी हम अपडेट करके आपको देंगे, पचास क्वेश्चन यूके स्पेशल जिसमें होंगे वैसी टेस्ट सीरीज आपको दी जाएगी। तो सब कुछ जो है study for civil services provide कराएगा। डेली छः घंटे आपको अगले सौ दिवस तक खुद को प्रिपेयर करना है, तैयार करना है, ट्रेन करना है एक तरीके से UKPSC syllabus के लिए। ये आपकी ओवरऑल मोटा मोटी स्ट्रेटजी है। अब इसमें ब्रेकडाउन कर लेते हैं शुरू से क्या आखिर तक। सबसे पहले cutoff पे बात करेंगे। cutoff यहाँ पे जो गया था 2021 वाले की बात करेंगे, पहले की बात नहीं करेंगे, पहले pattern बहुत अलग हुआ करता था। 2021 में अगर बात करेंगे, क्योंकि syllabus वही है, अब 50 क्वेश्चन यूके स्पेशल के आएंगे, बस ये मेजर चेंज है। 2021 में cutoff गया था मैक्सिमम एग्जीक्यूटिव पोस्ट के लिए 94.01 यहाँ पे यूआर कैटेगरी के लिए cutoff गया था, अन्य कैटेगरीज के लिए और भी कम था, आ, कुछ पोस्ट के लिए अराउंड 100 भी गया था। ये इसलिए गया था क्योंकि UKPSC का जो पेपर अगर आप देखें, जो अप्रैल मंथ में हुआ था फर्स्ट वीक में 2021 में, काफ़ी ईजी टू मॉडरेट साइड आया था, ईजी मॉडरेट आया था। और uttarakhand स्पेशल का वेटेज भी मैंने बताया कितना था, उसमें शायद 21 प्रश्न पूछे गए थे, 21 से 23 प्रश्न उसमें यूके स्पेशल के पूछे गए थे, यूके जी के जी एस और करंट सब मिला करके, तो इस वजह से cutoff ज़्यादा था और हमेशा ही ऐसे होता था। लेकिन इस बार cutoff थोड़ी कम रहने की उम्मीद है क्योंकि 50 क्वेश्चन वन थर्ड पेपर जो है आपका यूके स्पेशल का रहेगा। तो इसमें जो स्टेट के लोग हैं उनको हमेशा ही एज मिलता है, क्योंकि आप दिन प्रतिदिन होने वाली घटनाओं से ज़्यादा फेमिलियर रहते हैं किसी भी आउटसाइडर से। तो 50 क्वेश्चन जो हैं आपको यूके स्पेशल के फेस करने पड़ेंगे जीएस पेपर वन में। फिर भी हमारा टारगेट यहाँ पर 105 क्वेश्चंस के अराउंड रहना चाहिए, क्योंकि जैसे हमने पेड ग्रुप चलाया है तो सारे रिसोर्सेज आपको पहले ही उपलब्ध करा दिए हैं, तो अदर स्टेट पीसेस वाले भी इसको पढ़ करके आपके एट पार आ सकते हैं। कुछ क्वेश्चंस का एज जरूर निश्चित तौर पर जो स्टेट के रहने वाले हैं उनको मिल जाता है, लेकिन अगर आप हमारा स्टडी मटेरियल भी पढ़ेंगे तो आप ऐसा नहीं कि बिल्कुल पीछे रह जाएंगे। 50 में से आप बहुत सारे क्वेश्चंस निकाल सकते हैं। अभी मैं क्लेम वगैरह नहीं करूंगा कि इतना आप कर ही सकते हैं, लेकिन आपको मैं पेपर के दिन बताऊंगा कि स्टडी मटेरियल जो हमने डेवलप किया है उससे कितने क्वेश्चन यूके स्पेशल के आप डायरेक्टली निकाल सकते थे। सबसे पहले syllabus को ढंग से पढ़ना है। जो लोग पेड ग्रुप में हैं उनको अलग से पढ़ना चाहिए वैसे भी, लेकिन मैं अभी ब्रेकडाउन करूंगा आपके लिए syllabus को पूरा वर्ड वर्ड बाय वर्ड, तो और अच्छे से आप समझ पाएंगे। ऑफिशियल syllabus में जितना भी पॉइंट लिखा हुआ है सबका स्टडी मटेरियल हमने बना दिया है पहले ही, आपको उसको स्टडी करना है। उसमें जो कोई अपडेट आएगा वो आके आपको मिलता रहेगा। जैसे इकोनॉमिक सर्वे हो गया, वो लास्ट ईयर भी हमने दिया था क्योंकि हमारे ग्रुप पहले से चल रहे हैं, और लेटेस्ट इकोनॉमिक सर्वे के नोट्स भी उपलब्ध कराए जाएंगे या करा दिए गए होंगे ग्रुप में, आपने देखा होगा। और जैसे करंट अफेयर जो है हम लोग पहले बहुत पहले से दे रहे थे, लेकिन अब आपको जुलाई 2023 से ही पढ़ना चाहिए यूके स्पेशल का। तो यूके स्पेशल करंट अफेयर जुलाई अगस्त 2023 का दे दिया है हमने अभी फिलहाल, लेकिन आगे आपको मिल जाएगा अप्रैल मंथ में। नेशनल इंटरनेशनल करंट अफेयर जो तैयार करना है, जो यूनिट सिक्स है आपका नेशनल इंटरनेशनल करंट अफेयर, जुलाई 2023 से फेब 2024 तक का मंथ वाइज ग्रुप में दे दिया है, आगे मंथ आपको मिलता रहेगा। National international current affair unit six की तैयारी कुल मिलाकर इसी से होगी। बाकी यूनिट वाइज नोट्स आपको उपलब्ध करा दिए गए हैं, उनमें कोई अपडेट होता है अगर तो उनका अपडेट आगे आपको अलग से प्रोवाइड कराया जाएगा। जैसे इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है आपके एक यूनिट में, क्या है इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन। इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन में आप देखेंगे हर महीने कुछ ना कुछ जियो पॉलिटिकल अपडेट्स होते रहते हैं। उसमें जैसे आपने देखा यूनेस्को को अभी यूएस ने रीज्वाइन कर लिया है, है ना।
नाटो कंट्री कोई जुड़ता है, कोई लीव करता है तो ये सब चीज़ें जो है कई बार कुछ अपडेट होते हैं, इसमें कोई हेड बदल जाते हैं ऑर्गेनाइजेशन के तो वो सब आपको अपडेट करके आगे मिलता रहेगा। ऑफिशियल syllabus में यूनिट वाइज पूरा मटेरियल हमने ग्रुप में दे दिया है, कोई भी अपडेट होगा तो आपको अलग से प्रोवाइड कराया जाएगा, अदरवाइज आपको इसको अभी से पढ़ना शुरू कर देना चाहिए। जैसे स्ट्रेटजी वीडियो खत्म करेंगे, पेड ग्रुप में स्टडी मटेरियल कैसे देखें वाला खत्म करेंगे, आपको तुरंत उसमें पढ़ने लगना है। अच्छा, ये जो subject wise है, अब ये बेमानी होगी इसको देखना है, क्योंकि ये वाले तो बिल्कुल बेकार ही है, दो हज़ार बारह, दो हज़ार सोलह वाले। अगर इक्कीस वाला भी देखें तो इसमें यूके स्पेशल कितने प्रश्न आए थे, इक्कीस प्रश्न इसमें आए थे, लेकिन अब कितने आने हैं, पचास आने हैं, फिफ्टी क्वेश्चन तो आने ही आने हैं जैसे मैंने बताया। तो अब यहाँ पे चीज़ें बदल जाएंगी, यूके स्पेशल का वेटेज बढ़ेगा तो कहीं ना कहीं और सब्जेक्ट का कम भी होगा, जैसे ऑर्गेनाइजेशन से सोलह प्रश्न पहले आते थे, हो सकता है इसमें आठ आए निश्चित तौर पर। पॉलिटी के जैसे बारह आए थे तो हो सकता है आठ आए, हिस्ट्री के पहले सत्रह आए थे, हो सकता है तेरह चौदह सवाल इसमें आए। तो इस तरीके से आपको देखना चाहिए। यूके स्पेशल पे अब आपको फोकस करना ही पड़ेगा। अगर आप अदर स्टेट पीसीएस के हैं तो आप वन थर्ड क्वेश्चन छोड़ के नहीं जा सकते हैं कट ऑफ क्लियर करने, आप कर ही नहीं पाएंगे, निश्चित तौर पर पीछे रह जाएंगे। तो जैसे मैंने पहले प्रायोरिटी लिख करके दी थी, पहले प्रायोरिटी हमारी यही लिख करके हम देते थे, लेकिन अब ये रिवर्स होगा, यूके स्पेशल यहाँ आएगा, करंट दूसरी प्रायोरिटी पर आएगा। यूके स्पेशल तो आपको पढ़ना ही पढ़ना है, पचास क्वेश्चन तो आयोग ने क्लियर कर दिया कि इसमें आएंगे, तो पचास क्वेश्चन में आपको टारगेट करना ही पड़ेगा। तो सबसे पहली प्रायोरिटी यूके स्पेशल है, फिर करंट अफेयर, फिर history, international movement, polity, geography, science, environment, इस तरीके से हमारी प्रायोरिटी है। सब कुछ आपको कवर करना है क्योंकि यूनिट वाइज है, syllabus काफ़ी डिटेल में आयोग लिख करके देता है। अगर उसके सभी पॉइंट आपने हमारे स्टडी मटेरियल से पढ़ लिए तो आपको लगभग कोई रोक नहीं सकता है prelims का cutoff क्लियर करने से। टेस्ट सीरीज का शेड्यूल है, ये सब मैं अभी आपको दिखाऊंगा। फुल इन टेस्ट में उसी तरीके से होगा, फिफ्टी क्वेश्चन डाले जाएंगे यूके स्पेशल के। आ, लेकिन सबसे ज़रूरी बात उसको देख लेते हैं, syllabus. तो syllabus में बात कर ले रहे हैं सबसे पहले जो चेंज किया गया है, सिर्फ ये मेजर चेंज आपको syllabus में देखने को मिलेगा। सामान्य विज्ञान के प्रश्न दैनिक अनुभव और प्रेक्षण से संबंधित होंगे, जिसकी किसी भी सुशिक्षित व्यक्ति से अपेक्षा की जा सकती है उस जानकारी की जिसने वैज्ञानिक विषयों का विशेष अध्ययन ना किया हो। ऐसा करके लिखा है, जो कई स्टेट पीसेस लिख करके देते हैं, जैसे बीपीएससी में लाइन लिखी रहती है और लिखी रहती है यूपीपीएससी में, लेकिन वैज्ञानिक अनुभव आपका हो या फिर ना हो, अच्छी तैयारी होनी चाहिए, अदरवाइज उन प्रश्नों का उत्तर आप नहीं दे सकते हैं। आप किसी से किसी भी सुशिक्षित व्यक्ति से पूछिए कि क्या वह आइलेट्स ऑफ लैंगरहैंस के बारे में जानते हैं, बहुत लोग नहीं जानते होंगे, लेकिन जो तैयारी करते हैं उनको जानना पड़ता है जनरल साइंस में कि आइलेट्स ऑफ लैंगरहैंस जो है किससे संबंधित है, इंसुलिन से। ठीक है, इसके कुछ स्पेसिफिक सेल्स होते हैं इन आइलेट्स ऑफ लैंगरहैंस में, वो कौन से सेल्स होते हैं, ये वाले सेल्स जिनसे इंसुलिन का प्रोडक्शन होता है। तो इस तरीके के प्रश्न स्टेट पीसेस में आते हैं और इसमें ये लिख दिया जाता है कि जिसने वैज्ञानिक विषयों का विशेष अध्ययन ना किया उसको भी जानकारी होती है, वो पूछा जाएगा, जबकि ऐसा होता नहीं है। तो ये एक फार्स है, एक तरीके से फॉल्स स्टेटमेंट मान सकते हैं, लेकिन आयोग इस तरीके से लिख करके देते हैं। तो बस यही मेजर चेंज है और कोई मेजर चेंज नहीं। तो आ, हम लोग कह सकते हैं कंक्लूजन ये है कि कोई मेजर चेंज 2021 में जो syllabus आया था prelims वाला उसमें नहीं किया गया। मेजर चेंज pattern में है कि 50 क्वेश्चन यहाँ पर अनिवार्य रूप से आपको Uttarakhand स्पेशल के देखने को मिलेंगे, जबकि पहले ऐसा कोई अनिवार्यता नहीं होती थी। तो syllabus आपका पहले भी यूनिट वाइज होता था, इस बार भी यूनिट वाइज है। भारत का इतिहास, संस्कृति और राष्ट्रीय आंदोलन, ये पहला यूनिट है। इसमें भारत का इतिहास, संस्कृति, राष्ट्रीय आंदोलन, मौर्य समाज, गुप्त समाज, प्रागैतिहासिक काल में हड़प्पा सभ्यता, वैदिक सभ्यता, संगम युग, ये सब स्टडी करना है। महाजनपद, मगध का उत्कर्ष, भारत का इस्लाम में मतलब भारत में इस्लाम का आगमन, मुगल साम्राज्य, यूरोपियों का आगमन, भारत के वाइसरॉय, उनकी डिटेल वगैरह, संबंधित कानून, प्रशासन संबंधित जो प्रणालियाँ लाई गई थी, जो चेंजेस किए गए थे भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के बारे में, विभिन्न जो अधिवेशन हुए थे, सूरत का अधिवेशन और कांग्रेस का विभाजन, मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म्स, प्रथम विश्व युद्ध और राष्ट्रीय आंदोलन, प्रथम विश्व युद्ध, राष्ट्रीय आंदोलन, होम रूल आंदोलन, लखनऊ समझौता, ये सब स्टडी करना है, खिलाफत आंदोलन, भारत सरकार अधिनियम 1935 की डिटेल, Uttarakhand का इतिहास संस्कृति में वही सब रखा गया, प्रागैतिहासिक काल, आद्य ऐतिहासिक काल, कुणिंद, कार्तिकेयपुर, कर्तुरी, गढ़वाल, गोरखा, ये सब हमको कवर करना है। कुमाऊं का चंद्र राजवंश, गढ़वाल का परमार, गोरखा आक्रमण शासन उनका, टिहरी रियासत बहुत ज़रूरी, हर बार इससे क्वेश्चन आता है। और Uttarakhand का स्वतंत्रता संघर्ष अठारह सत्तावन और उसके बाद विभिन्न आंदोलनों में Uttarakhand के जो विभिन्न व्यक्तित्व शामिल थे, Uttarakhand के जो क्षेत्रीय जन आंदोलन हुए थे, जातीय आंदोलन हुए थे, ये सब कवर करना है, संबंधित अन्य पहलू। यूनिट टू वही है, सेम कॉपी पेस्ट पिछले बार जो हुआ था 2021 में वही है। विश्व का भूगोल है, भारत का भूगोल है, Uttarakhand का भूगोल है। लेकिन वही मैंने कहा कि जैसे Uttarakhand के भूगोल से आप एक्सपेक्ट करते थे कि कितने क्वेश्चन आएंगे, तीन से चार क्वेश्चन, लेकिन अब आप एक्सपेक्ट करिए कि छः सात क्वेश्चन इसके आने हैं। फिर राज व्यवस्था देखेंगे तो भारतीय राज व्यवस्था में राष्ट्रीय राज व्यवस्था है, फिर अंतर्राष्ट्रीय भी है। अंतर्राष्ट्रीय से पहले काफ़ी सारे सवाल आ जाते थे, आप देखें पंद्रह सोलह सत्रह तक भी प्रश्न पहले आ जाया करते थे, लेकिन इनका वेटेज कम करके अब हमको क्या वेटेज ज़्यादा देखने को मिलेगा, Uttarakhand का। पंचायती राज, लोक नीति है, अधिकारों से संबंधित मुद्दे हैं। Uttarakhand की राज व्यवस्था जहां पहले एक दो सवाल आते थे, दो तीन प्रश्न, इसमें अब आ जाएंगे पाँच से छः प्रश्न। ये आपको मेजर अपडेट पेपर में देखने को मिलेगा। बाकी लोक नीति है, पंचायती राज है, भारतीय राजनीति में ये सब आ जाएगा, संघीय कार्यपालिका, राज्य कार्यपालिका, ये सब स्टडी करना पड़ेगा, जो बेसिक बेसिक हम लोग स्टडी करते हैं। यूनिट फोर बेसिकली आर्थिक और सामाजिक विकास का है, तो सबसे पहले राष्ट्रीय सामाजिक विकास, आर्थिक विकास, अंतर्राष्ट्रीय भी शामिल है इसमें। अंतर्राष्ट्रीय में फिर से संगठन है, डब्ल्यू टी ओ है, ब्रिक्स है, ओपेक है, आसियान है, विदेशी मुद्रा विनिमय अधिनियम फेरा है, Uttarakhand है। Uttarakhand में बजट की और इकोनॉमिक सर्वे की मुख्य विशेषताएं, प्राकृतिक ऊर्जा संसाधन, व्यापार, वाणिज्य उद्योग। यूनिट फाइव आपका है सामान्य और सामान्य विज्ञान प्रौद्योगिकी है। प्रौद्योगिकी में विज्ञान प्रौद्योगिकी का इतिहास, योगदान शामिल है। इससे संबंधित जो स्टैटिक पोर्शन है, अंतर्राष्ट्रीय सम्मान, नोबल वगैरह, खोज अन्वेषण और विज्ञान कांग्रेस सम्मेलन, सौर प्रौद्योगिकी इसमें शामिल है, पारिस्थितिकी पर्यावरण इसमें शामिल है, और कई सारी ऐसी चीज़ें जो अन्य जगह नहीं आती हैं, जैसे स्प्रेडशीट का अनुप्रयोग, आंकड़ों का अनुप्रयोग, मौसम पूर्वानुमान, ये सब जनरली mains के टॉपिक होते हैं, सुदूर संवेदन की अवधारणा, ये सब, लेकिन ये प्री में है, सैटेलाइट वगैरह सब आएगा इसमें। भौतिकी, फिजिकल साइंस इसमें है, जागरूकता, लॉजिक गेट्स भी है इसमें, बूलियन अलजेब्रा भी है, काफ़ी सारी चीज़ें ऐसी हैं जो स्टेट पीसीएस नहीं पूछते हैं।
इसके बाद जैव विज्ञान भी है तो शाखाएँ, योगदान, प्राकृतिक संसाधन प्रबंधन, जैव विविधता जैव प्रौद्योगिकी, अति सूक्ष्म प्रौद्योगिकी, नैनो टेक्नोलॉजी हो गया, जैव उत्पाद, टीके, प्रतिरक्षण, इम्यूनिटी, वैज्ञानिक पारिभाषिक शब्दावली भी है। यूनिट सिक्स जो है ये आपका Uttarakhand का current affair, national international current affair, ये सब आएगा इसमें। यूनिट सिक्स जो है इसमें आप देखते थे पहले ज़्यादातर वेटेज किसका रहता था, नेशनल इंटरनेशनल करंट अफेयर का। Uttarakhand करंट अफेयर कितने आते थे, तीन चार प्रश्न आते थे, लेकिन अब आप मान के चलिए करीब नौ से दस प्रश्न Uttarakhand करंट अफेयर के आ सकते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट हो गया है। तो इस तरीके से वेटेज आपको शिफ्ट होता हुआ देखने को मिलेगा, जहाँ पर इक्कीस प्रश्न, पच्चीस प्रश्न मैक्स Uttarakhand स्पेशल के आए थे, लेकिन अब प्रश्न दो गुने होने वाले हैं। तो syllabus वही रहेगा सब, लेकिन वेटेज बढ़ जाएगा Uttarakhand वाले पोर्शन का। ये यहाँ पर आपको चेंज देखने को मिलेगा आपके पेपर में। तो UKPSC में क्या कैसे पेपर आता है ये सब हमने बता दिया, आप तैयार कैसे करेंगे हमारे स्टडी मटेरियल को ये समझिए। सबसे पहली बात तो ये क्लैरिटी रखनी है कि पूरे syllabus की तैयारी जो study for civil services ने जो कंटेंट दिया इसी से होगी, आगे कोई अपडेट होगा हम आपको प्रोवाइड करेंगे, लेकिन जो तैयारी है वो study for civil services द्वारा दिए गए कंटेंट से ही करनी है आपको, तभी आपको यहाँ पे मैथ्स में बेनिफिट मिलेगा। syllabus बहुत बड़ा है, आप आसानी से बुक्स के चक्कर में मिसगाइड हो जाएंगे, आप इतने बुक्स ले आएंगे उनको पढ़ नहीं पाएंगे और syllabus पूरा हो नहीं पाएगा। जो इस तरीके के एग्जाम होते हैं जिसमें डिटेल्ड syllabus आता है, आप इसको किसी अब सेट ऑफ बुक से नहीं पूरा कर सकते। कई सारी चीज़ों की बुक नहीं आती हैं, जैसे इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस हैं, इसकी कोई बुक नहीं आती, इसमें आपको अच्छे से पूरा खुद कंपाइल करना पड़ता है notes ministry of external affairs से, और मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स के बाद आपको करंट अफेयर्स से उसको लिंक करके पूरा अपडेट करना होता है। ये सब काम study for civil service team करती है। ऑब्वियस रीजन से इसी वजह से लोग पेड ग्रुप ज्वाइन करते हैं, क्योंकि लेटेस्ट अपडेट के साथ जो भी ज़रूरी होता है वो हम अपने ग्रुप में प्रोवाइड करते हैं। सब कुछ चेक करके हमारी टीम चेक करती है, पूरी कंटेंट टीम लगती है एक टॉपिक पर और उसको इस तरीके से करती है कि एग्जाम में उससे क्वेश्चन आप सही कर सकें। फॉर एग्जाम्पल इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन हो गया, Uttarakhand का जो कई सारे राज्य व्यवस्था वाली चीज़ें दी गई हैं, वो एक्ट वगैरह, वो कहीं नहीं गिवन है, कोई बुक अभी तक नहीं पब्लिश हुई है। तो ये सब आपको हमारे यहाँ पे मिल रहा है, इसका लाभ लीजिए आप लोग। जो यहाँ पे दिया जा रहा है केवल उसी को स्टडी करिए, अदरवाइज आप कंफ्यूज होंगे, सिंपल बात है। एग्जाम UKPSC का फैक्चुअल नेचर का होता है, एक दो पेपर मैंने दिखाए, आप समझ गए होंगे, और 2021 वाला पेपर भी देखेंगे तो ये बहुत क्लैरिटी रहनी चाहिए कि फैक्चुअल नेचर का होता है। फैक्चुअल नेचर का मतलब क्या हुआ? Uttarakhand यूसीसी एक्ट बहुत चर्चा में रहा है, इससे क्वेश्चन आने की भी संभावना है, तो इसी का मैं एग्जाम्पल देता हूँ आपसे। इस पर बहुत डिटेल नहीं पूछेंगे, कई बार ऐसा हो सकता है इस पर सिंपली ये पूछ लें आपसे कि इसको Uttarakhand की असेंबली ने कब पारित किया था, वो डेट बताइए, तो डेट आपको याद होनी चाहिए, सात फेब। इसको प्रेसिडेंट एसेंट कब मिला, तेरह मार्च। ये सब डेट्स आ सकते हैं डायरेक्टली एग्जाम में। तो ये सब छोटी छोटी नुएंसेस एंड डिटेल्स पे फोकस करता है UKPSC. कोई भी एक टॉपिक पकड़ेगा और आपसे उसमें डिटेल पूछेगा, कोई एक ही चीज़ पूछेगा, लेकिन वो काफ़ी आपको पिन पॉइंट याद होनी चाहिए। तो इसे कहते हैं फैक्चुअल नेचर का एग्जाम। कंसेप्चुअल नेचर का एग्जाम जब असर्शन रीजन में इस तरीके के से पुट करा जाए, तब आपको पूरा एक कॉन्सेप्ट उसमें पता हो पहले तो और उसके इम्प्लीकेशंस भी पता हो, ये होता है कंसेप्चुअल नेचर का सवाल, लेकिन कंसेप्चुअल नेचर के नहीं आते हैं। जैसे इसमें लिस्टिंग वाले सवाल अब आने लग रहे हैं, जैसे कोई लेक है वो किस जिला में पड़ती है उससे मिलाइए आप, कोई ग्लेशियर है कौन सा ग्लेशियर कहाँ पड़ता है उससे मिलाइए आप, कौन सी घाटी किस पीक से संबंधित है उससे मिला दीजिए। ये सब चीज़ें आजकल आने लग रही हैं, लेकिन ये पूरा स्टडी मटेरियल से आप कवर कर सकते हैं, कोई इसमें रॉकेट साइंस नहीं है। जब भी एग्ज़ाम का syllabus ज़्यादा होता है, हमने देखा है, ऑब्जर्व किया होगा कि जैसे UPPSC हरियाणा पीसीएस, वो syllabus एक पेज का लिख करके देते हैं, लेकिन एग्ज़ाम टफ आता है, लेंदी आता है, डिफ़िकल्ट आता है। लेकिन UKPSC में क्या है कि syllabus बहुत बड़ा लिख करके दिया जाता है, लेकिन एग्ज़ाम के क्वेश्चंस लेंदी नहीं होते हैं, एग्ज़ाम के क्वेश्चंस ईजी मॉडरेट टाइप होते हैं, कट ऑफ ज़्यादा जाता है। तो ये इसी तरीके का एग्ज़ाम है, इसमें आपको syllabus पूरा अच्छे से पढ़ना पड़ेगा, लेकिन ऐसा नहीं कि पूरे syllabus से बहुत लेंदी लेंदी क्वेश्चन बन के आ जा रहे हैं, ऐसा नहीं होगा। हर एक जो बिंदु लिखा हुआ है ना उससे एक एक क्वेश्चन बन सकता है। जैसे ओपेक की स्थापना को कब हुई, सिंपल पूछ सकते हैं। ओपेक का हेडक्वार्टर कहाँ है, डब्ल्यूटीओ पहले किस नाम से जाना जाता था, डब्ल्यूटीओ की स्थापना कब हुई, भारत क्या डब्ल्यूटीओ के आ, कह सकते हैं फाउंडर स्टेट्स में से है कि नहीं, ब्रेटन वुड्स ऑर्गेनाइजेशन में कौन कौन से ऑर्गेनाइजेशंस आते हैं, सिंपल ये सब चीज़ें पूछा जाता है UKPSC में। कोई अगर अपॉइंटमेंट भी हुआ है तो उसमें पूछ लेते हैं कि इनका अपॉइंटमेंट किस लिए हुआ है, किस पोस्ट पे हुआ है, इस तरीके के प्रश्न होते हैं जैसे हम क्विज़ में करा रहे हैं। जब भी फैक्चुअल नेचर का एग्जाम होता है, क्विज़ का महत्व बढ़ जाता है। क्विज़ ग्रुप हमारा लगातार चल रहा है, इसका लाभ लीजिए आप। काफ़ी सारे क्वेश्चंस कराए जा चुके हैं और तमाम तरीके के ये क्वेश्चंस आपको अपने एक्चुअल पेपर में भी देखने को मिलेंगे निश्चित रूप से। ये हमारा UKPSC का क्विज़ ग्रुप है, इसमें लगातार क्विज़ प्रैक्टिस चल रही है और आगे भी इसमें एग्जाम स्पेसिफिक क्वेश्चंस कराए जाएंगे। जैसे इसमें क्वेश्चन पूछा गया है कि निम्न में से किस पर्वतीय स्थान की ऊंचाई समुद्र तल से सबसे अधिक है। तो इस तरीके के प्रश्न आपको लग रहे होंगे बहुत बचकाने से, लेकिन इस तरीके के प्रश्न आते हैं UKPSC में। ऊटी यहाँ पे सही आंसर है। तो जैसे प्रश्न आते हैं वैसे ही प्रश्न यहाँ पे कराए जा रहे हैं। मैचिंग वाले क्वेश्चन कई बार आते हैं और इस इसी तरीके के प्रश्न आपको कुल मिलाकर देखने को मिलते हैं UKPSC में। एपीकल्चर जो साइंटिफिक मेथड है, जैसे साइंस वाला जो पोर्शन है, यूनिट है, उसमें दिया हुआ है कि आपको साइंटिफिक मेथड वगैरह के बारे में पता होना चाहिए। तो किससे संबंधित है, जैसे मैं यहाँ पे हनी चूज़ करता हूँ तो ये सही हो गया, इसमें एनिमेशन हो गया, मतलब आपका उत्तर सही हो गया, जो आपने उत्तर लगाया वो सही। तो इस तरीके से यहाँ पे शो करने लगता है। यहाँ पे जो वाइट टिक है ये डिनोट करता है सही उत्तर, वाइट टिक मार्क, ये ध्यान रखिएगा, वाइट टिक मार्क ही सही उत्तर डिनोट करता है। मान लीजिए हम कोई गलत उत्तर जानबूझ करके चूज करते हैं, जैसे ऋग्वेद का नवा मंडल पूर्णतः किसको समर्पित है, तो जैसे हम लोग ए वाला चूज करते हैं तो यहाँ पे क्रॉस लग गया। क्रॉस क्या कहता है कि मैंने जो उत्तर लगाया वो गलत उत्तर है, और सही उत्तर कौन सा है जहाँ पे वाइट टिक मार्क लगा है। सोम और इस पे पर नामांकित देवता को समर्पित है। तो इस तरीके के प्रश्न आते हैं, वन लाइनर ही आते हैं तो उसी तरीके के यहाँ पे कराए जा रहे हैं। ऐसा नहीं कि कठिन प्रश्न नहीं कराए जा रहे हैं, कठिन प्रश्न भी कराए जा रहे हैं, लेकिन जैसे प्रश्न ज़्यादा आते हैं बहुतायत में उस तरीके के प्रश्न इसमें अपलोड किए जा रहे हैं। दक्षिण गंगोत्री कहाँ पे स्थित है, जैसे हमने यहाँ पे बी आर्कटिक चूज़ किया तो गलत है, ये अंटार्कटिक में स्थित है।
क्विज ग्रुप में हम अगर आप देखें फ़र्स्ट क्वेश्चन फ़र्स्ट क्वेश्चन ये यहाँ फ़र्स्ट क्वेश्चन का लिंक है हमारा ये कब से चल रहा है? नौ जनवरी 2023 से चल रहा है। तो आप क्या कर सकते हैं कि आप करंट अफेयर के सवाल अब यहाँ से नहीं देखिए 2023 वाले 2023 वाले करंट अफेयर आप जुलाई से ही देखिए। मान लीजिए जनवरी से लेकर जून तक के जो करंट अफेयर हैं, अब वो ज़्यादा खास ज़रूरी नहीं है। यूके स्पेशल वाले चाहे तो देख सकते हैं, अदरवाइज़ करंट अफेयर अब ज़्यादा ज़रूरी नहीं है। बाकी सारे क्विज के क्वेश्चन हालाँकि बहुत ज़रूरी हैं, सारे आपको लगाना चाहिए। अच्छे से इसका उपयोग करिए। डेली जो है कम से कम स्टडी आवर्स में पैंतालीस मिनट आप प्रैक्टिस के लिए निकालिए। इस क्विज ग्रुप की कोई पीडीएफ नहीं मिलने वाली है, तो आप इसको क्विज ग्रुप में ही अटेम्प्ट करिए। ये जानबूझ करके ये असुविधा कह सकते हैं या दी गई, या फिर ये हमने स्ट्रैटेजिकली किया है कि आपको क्विज की पीडीएफ नहीं मिले, आप डेली इसी में प्रैक्टिस करिए, क्योंकि ये जो प्रैक्टिस सेशन है, डेली जो आप क्विज प्रैक्टिस करते हैं, ये एकदम रियल टाइम फीडबैक आपको देता है। जैसे आपने कोई क्वेश्चन गलत किया, वो एकदम तुरंत सामने आता है, सही किया तो तुरंत एनिमेशन होता है। ये एक अच्छा मेमोरी आपके दिमाग में क्रिएट करता है, आपके माइंड को इस तरीके से ट्रेन करता है कि आप सही वाले उत्तर तक पहुँचे एम शीट में भी। तो इस तरीके से डेली क्विज आपको प्रैक्टिस करनी है। डेली 45 मिनट कम से कम क्विज प्रैक्टिस के लिए रखिए आप। क्विज ग्रुप आप पुराने से नए की तरफ भी सॉल्व कर सकते हैं और नए से पुराने की तरफ भी सॉल्व कर सकते हैं। सारे क्वेश्चन बहुत रेलिवेंट है और आपको एग्जाम में इसका बहुत लाभ मिलने वाला है। जैसे एपीडा का विस्तृत रूप इसमें पूछा है, आपसे पूछ सकते हैं कि एपीडा की स्थापना का वर्ष क्या है, ठीक है, किस ईयर में एपीडा की स्थापना हुई थी। जैसे मान लीजिए मैं इसमें चूज़ करता हूँ ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे चूज़ करता हूँ तो ये सही उत्तर हो गया। और एपीडा का फुल फॉर्म इसमें पूछा है तो ये आपका सही उत्तर हो गया। आमों का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य कौन सा है, तो मान लीजिए मैंने डी चूज़ करता हूँ तो ये सही उत्तर हो गया। तो इस तरीके से आपको लगातार प्रैक्टिस अपनी करती रहनी है। डेली कितना कैसे पढ़ा जाए इसके लिए एक थोड़ा सा इंसाइट मैं दे दे रहा हूँ आपको। कैलकुलेशन बहुत सिंपल है, इसमें छः यूनिट है, 150 क्वेश्चन आपके आने, तो हर यूनिट से 30 प्रश्न इसमें बनेंगे। UK special one third portion है, ये हमेशा ही ध्यान में रखिए और भूल मत जाइएगा। वन थर्ड यूके स्पेशल है तो इसका मतलब यूके स्पेशल का जितना पोर्शन है, चाहे यूके का आपका हिस्ट्री हो, यूके की ज्योग्राफी, यूके की राज व्यवस्था, यूके का करंट अफेयर और जितनी भी डेवलपमेंट है यूके से संबंधित बजट, इकोनॉमिक सर्विस, सब आपको कवर करना है अच्छे से। यूके का जितना भी ऑर्गेनाइजेशन है उसको अच्छे से डिटेल में कवर करना है। आप कोशिश करिए कि दो घंटे यूके स्पेशल ज़रूर पढ़ें। वन थर्ड पोर्शन है तो स्टडी का वन थर्ड पोर्शन भी इसमें आपको इन्वेस्ट करना ही पड़ेगा। और दूसरी चीज़ है कि 45 मिनट प्रैक्टिस पे ज़रूर फोकस करिए। 45 से एक मिनट से एक घंटा जितना भी आप इसमें दे पाएँ, प्रैक्टिस ज़रूर करना है। प्रैक्टिस के लिए enough resources study for civil services ने दिए हैं आपको। क्विज ग्रुप में तमाम क्वेश्चन हो चुके हैं, सारे कवर करने में आपको 60-70 दिवस लग जाएंगे जब आप रेगुलरली 45 मिनट प्रैक्टिस करेंगे। बाद में फिर टेस्ट सीरीज़ आपकी आनी है। टेस्ट सीरीज़ का टाइम प्लान अभी हमने ऊपर दिखाया है। टेस्ट सीरीज़ आपकी होगी, इसमें भी आ, बिल्कुल syllabus से अलाइंड होकर के बिल्कुल लेटेस्ट ट्रेंड और pattern के हिसाब से क्वेश्चन कराए जाएंगे। जैसे अभी आ, कंजर्वेटर का फॉर फॉरेस्ट कंजर्वेटर का पेपर हुआ है, जूनियर असिस्टेंट का पेपर हुआ है, उसी लेवल के क्वेश्चंस कराए जाएंगे टेस्ट सीरीज़ में। टोटल बाईस टेस्ट आपके होने हैं, तो बारह तो सेक्शन वाइज टेस्ट हैं और फिर फुल लेंथ टेस्ट आपके हैं, दस ये फुल लेंथ टेस्ट हैं। इसमें वैसे ही प्रश्न कराए जाएंगे जैसे आपका पेपर आना है, फिफ्टी क्वेश्चन यूके स्पेशल के और बाकी आपके अदर यूनिट संबंधित क्वेश्चन। पंद्रह जून से हम इसको शुरू कर रहे हैं, चौबीस जून को इसको फिनिश करेंगे। अगेन सभी डेट्स यहाँ पे टेंटेटिव हैं और इसमें परिवर्तन किया जा सकता है। मान लीजिए exam date पहले की रहती है तो exam date से पंद्रह दिवस पहले, करीब पंद्रह चौदह दिवस पहले आपको सारे टेस्ट करा दिए जाएंगे, सारे पीडीएफ आपको मिल जाएंगे। जो लोग टेस्ट सीरीज़ वाले ग्रुप में हैं वह भी सुनिए कि अगर आपको लगता है कि मतलब अगर जैसे एग्ज़ाम पहले आ गई डेट, ठीक है, जो हमने डेट डिसाइड की लास्ट टेस्ट की चौबीस जून से पहले की exam date आ गई, संभावना नहीं है, लेकिन एक हम सिनेरियो मान के चलते हैं दिमाग में कि अगर चौबीस जून से पहले की डेट आ गई तो हम दस जून तक आपके सारे टेस्ट यहाँ पे ख़त्म कर देंगे, ठीक है। तो इससे आप आश्वस्त रहिए, जो भी स्टूडेंट के हित में होगा study for civilservices हमेशा उसी पर कायम रहता है। डेली स्टडी प्लान में आपको रेगुलरिटी, कंटिन्यूटी मेंटेन करनी पड़ेगी। कोई भी इंस्टीट्यूट, कोई भी मेंटोर आप में आपकी इसमें सहायता नहीं कर सकता है। जो आपके अंदर जो इंटेंट है वो आपको खुद ही जगाना पड़ेगा। एक सौ नवासी पोस्ट है, नंबर ऑफ पोस्ट बहुत ज़्यादा नहीं है और चार साल बाद, तीन साल बाद पोस्ट आई है, आगे पता नहीं कब आएगी। यही मोटिवेशन आपके लिए काफ़ी होना चाहिए। छः घंटे, साढ़े छः घंटे आपको स्टडी कराने के लिए और रिवीजन कराने के लिए। ये पता नहीं कब अब अगला स्टेट पीसीएस आएगा, ये समझ के आप तैयारी करिए। सरकार तो बहुत कुछ क्लेम कर रही है कि रेगुलर रेगुलराइज कर देंगे इसको, अच्छे से अब आगे वैकेंसी निकलेगी, लेकिन आपको UKPSC का पता है दो हज़ार इक्कीस के बाद अब वैकेंसी आ रही है, दो हज़ार सोलह के बाद दो हज़ार इक्कीस में आई थी, तो ये कोई रेगुलर वैकेंसी नहीं है। इसमें आपको हर हाल में क्वालिफाई करना ही है अगर आप UKPSC की रेगुलर तैयारी करते हैं, क्योंकि पता नहीं अगला अटैम्प्ट कब मिलेगा। तो छः यूनिट है, वन फिफ्टी क्वेश्चन आपको टारगेट करना है और यूनिट वाइज कंटेंट पढ़ेंगे तो मेंस mains का भी काफ़ी syllabus मैच हो रहा है, ठीक है, तो उसमें भी तो लाभ मिलेगा एटलीस्ट यूके स्पेशल वाले में। तो इसलिए लगातार आप पढ़ते रहिए, यहाँ पर पाँच छः घंटे यहाँ पर हर हाल में देने होंगे अगले सौ दिवस तक बिना ब्रेक किए। बीच में फेस्टिवल वगैरह पढ़ेंगे, कई सारे नवरात्र हैं और होली हैं, कई सारे चीज़ें पढ़ेंगी यहाँ पे, फेस्टिवल सीज़न भी आ जाएगा, शादियों का सीज़न भी आ जाएगा, लेकिन आपको उससे हट करके तैयारी में फोकस्ड रहना है, क्योंकि exam date कभी भी अनाउंस हो सकती है। एक बार फॉर्म भर गया, exam date कभी भी अनाउंस हो सकती है और फिर आपको पेपर देना ही पड़ेगा। कई सारे लोग पहले से तैयारी कर रहे हैं, अगर आप एकदम से तैयारी में उतरें तो उनके एट पार आने के लिए, उनके बराबर आने के लिए रेस में आपको ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी, इसके लिए आपको प्रिपेयर रहना चाहिए। UKPSC के लिए नोट मेकिंग करें कि नहीं करें prelims के लिए, ये सवाल रहेगा। मेरे हिसाब से अब नोट मेकिंग करने का बहुत ज़्यादा चांस नहीं मिलेगा आपको, क्योंकि exam date आ जाएगी। जैसे ही फॉर्म भराने की डेट और मॉडिफिकेशन की डेट ओवर होगी, तुरंत exam date आपको देखने को मिल सकती है। वैसे भी वैकेंसी लेट चल रही है, तो अप्रोच ये रहनी चाहिए कि जैसा पीवाईक्यू में आता है उस हिसाब से आप नोट मेकिंग करें और बहुत स्पेसिफिक नोट मेकिंग करें, रेलिवेंट नोट मेकिंग करें। जैसे एग्जाम में जो क्वेश्चन आते हैं, एग्जाम में कैसे क्वेश्चन आते हैं, एग्जाम में आपसे व्हाट पूछता है, ठीक है, कि क्या है, ठीक है, पीएम विश्वकर्मा योजना क्या है, वाई किस लिए लाई गई है, ऑब्वियस सी बात है जो कारीगर लोग हैं उनके लिए लाई गई है। जैसे इसमें जो स्किल्ड लेबर हैं, मोटर मैकेनिक वगैरह, उनको नहीं शामिल किया गया। इसमें जो ट्रेड से एसोसिएटेड जो लोग हैं, जैसे मछली का जाल बनाने वाले, औजार बनाने वाले, चाकू वगैरह बनाने वाले, बढ़ई, इन सबको शामिल किया गया है। जो छोटे ट्रेड से संबंधित कारीगर हैं उनको शामिल किया गया है। जो स्पेशलाइज्ड लोग हैं, पॉलिटेक्निक वगैरह किए हुए मैकेनिक हैं, उनको इसमें लाभ नहीं दिया जाएगा। तो ये यहाँ पे पीएम विश्वकर्मा के बारे में है। क्या दिया जाएगा? छह तरीके का सपोर्ट इनको दिया जाएगा, जैसे स्किल अपग्रेडेशन है, लोन वगैरह है, रिकग्निशन मिलेगा, आपको सर्टिफिकेट मिलेगा कि पीएम विश्वकर्मा से आप सीखे हुए हैं। इसमें लोन वगैरह कितना मिलेगा? पहले एक लाख, फिर दो लाख, एक लाख चुकाने के बाद दो लाख के लिए एलिजिबल हो जाएंगे। स्कीम कब लाई गई थी? UKPSC डेट काफ़ी पूछता रहता है, तो सत्रह सितंबर 2023 को। किसने लॉन्च किया था? पीएमजी ने लॉन्च किया था। कौन सी मिनिस्ट्री इसको इंप्लीमेंट करने जा रही है? तीन मिनिस्ट्री इसमें शामिल है, ministry of finance, ministry of MSME और मिनिस्ट्री ऑफ स्किल डेवलपमेंट और एंटरप्रेन्योरशिप। अपडेट है, लागू करने वाला पहला राज्य या केंद्र शासित प्रदेश कौन सा बना है? जे एंड के बना है, तो यही आ सकता है एग्जाम में। भारत का पहला हर घर जल राज्य कौन सा है? क्या Uttarakhand को स्टेटस स्टेटस मिला है? इस तरीके से चीज़ें पूछी जाती हैं, मतलब वन लाइनर चीज़ें, जैसे इंटरव्यू में क्वेश्चंस होते हैं स्ट्रेट फॉरवर्ड, इस तरह के क्वेश्चन ज़्यादा होते हैं, या फिर डिटेल वाले भी होंगे तो मैचिंग वाले। ग्लेशियर को मिला दीजिए, किस ज़िले में पड़ता है, किन चीज दो जगहों को कनेक्ट करता है, कोई लेक है वो किस ज़िले में पड़ती है, कोई पीक है वो किस ज़िले में पड़ती है Uttarakhand में, Uttarakhand का कौन सा ज़िला जो है किस नदी किनारे है, ये सब चीज़ें पूछी जाती हैं। तो नोट मेकिंग के अप्रोच वैसे ही जैसे पी वाई क्यू आते हैं, मतलब पी वाई क्यू आए हैं उस हिसाब से रहेगी, रिसेंट पेपर्स में जैसे पूछा गया वो रहेगी। कुल मिलाकर हमारी डिटेलिंग सफिशिएंट होगी। जो करंट अफेयर आपको इंटरनेशनल नेशनल दिया जा, जा चुका है, हर मंथ आगे मिलता रहेगा आपको। इसके आगे का जुलाई से आपको पढ़ना है, जुलाई से पुराना अभी नहीं पढ़िए, exam date आने के बाद बता दिया जाएगा, अगर जुलाई से पहले का भी जरूरी है तो। और जो भी कंटेंट है उसको इसी हिसाब से आप तैयार भी करिए। मान लीजिए आप नोट नहीं भी कर रहे हैं तो कोई भी कंटेंट पढ़ें, कोई भी स्कीम पढ़ें, कोई भी हमारा स्टडी मटेरियल पढ़िए। मान लीजिए Uttarakhand का करंट अफेयर पढ़ रहे हैं, वो किसी फेस्टिवल के बारे में दिया हुआ है, तो फेस्टिवल कौन मनाता है, ठीक है, कहाँ पे मनाया जाता है, वेयर, ठीक है, कहाँ मनाया जाता है, उसकी डिटेल क्या क्या है, फेस्टिवल में क्या क्या खास होता है। जैसे मक्खन होली कहाँ मनाई जाती है, बुग्याल रीजन में, हाई ऑल्टीट्यूड में, कौन लोग उसको मनाते हैं, पशुपालक लोग मनाते हैं। ये सब जो है डिटेलिंग हमारे करंट अफेयर में गिवन होती है। हमारा जो भी स्टडी मटेरियल है वो सफिशिएंट होता है। आपको रिसर्च एंड डेवलपमेंट की ज़रूरत हमारे स्टडी मटेरियल में करने की ज़रूरत नहीं है, उसको अच्छे से पढ़ने की ज़रूरत होती है, ठीक है। आप नोट मेकिंग चाहे तो हमारी स्टडी मटेरियल से कर सकते हैं। मान लीजिए हमने पैराग्राफ में कोई चीज़ दी है, आप उसको इस तरीके से नोट करके अपने लिए और क्रिएटिव बना सकते हैं। जो भी चीज़ें स्ट्रैटेजी में बताई गई हैं उनको आप फॉलो करिए, इधर उधर के भटकाव से बचिए। खासकर कोई आपको लाइव क्लासेस का चूरन बेच रहा है उससे तो सौ कदम आप दूर भाग जाइए। आप syllabus देखिए, syllabus नौ पेज में छपा है। लाइव क्लास मेरे हिसाब से दस दिन चलेगी, वो syllabus ही डिस्कस करते रह जाएंगे। लाइव क्लास जो है ये एक कारगर मेथड है ही नहीं स्टेट pcs की प्रिपरेशन के लिए। कुछ लोग इसको ज़बरदस्ती में अपने फ़ायदे के लिए पुश कर रहे हैं, लेकिन ये मेथड ही अपने आप में फ्लॉड है। इसमें बहुत लिमिटेड syllabus की तैयारी की जा सकती है, जिसमें बहुत ही कम syllabus हो या फिर जो बहुत छोटा सा एग्जाम हो उसकी तैयारी आप कर सकते हैं। स्कूल लेवल का एग्जाम की तैयारी इसमें कर सकते हैं, कॉलेज लेवल का, लेकिन इसमें आप स्टेट pcs की तैयारी नहीं कर सकते हैं prelims और mains की।
जो आपके syllabus में वो नहीं तैयार करना है आपको। वैसे तो UKPSC का syllabus ऐसा है कि लगभग सारी चीज़ें उसमें आ गई हैं, लेकिन जो आपके syllabus में नहीं है वो नहीं तैयार करना है आपको। जैसे जियो पॉलिटिक्स जियो पॉलिटिक्स वाली चीज़ जो है ये सब नहीं है syllabus में। रशिया यूक्रेन युद्ध अगर आएगा भी तो उसमें फैक्ट्स आएंगे कि कब से चल रहा है, किस डेट से चल रहा, चल रहा है रशिया यूक्रेन युद्ध, बताइए जो है ऑप्शन में, इस तरीके से। तो फैक्ट्स जो भी जरूरी हैं स्टडी मटेरियल में कवर्ड हैं। फालतू के डिबेट्स डिस्कशन से बचिए, ज़्यादातर समय आपका स्टडी टेबल में बीतना चाहिए। और ये एडवाइस उन्हें उन्हीं को यहाँ पे काम देगी जो सीरियसली इसको फॉलो करेंगे और इसका रिजल्ट आप एग्जाम के दिन ही देख पाएंगे, ठीक है। बहुत सारी डिस्कशन डेलिब्रेशंस होती हैं, लेकिन जो एक्चुअल चीज़ है वो आपका एग्जाम के दिन पता चलती है आंसर की में, जब आप अपने सही आंसर मिला रहे होते हैं या फिर जब आप मेन्स की लिस्ट में अपना नाम देखते हैं तभी आपको इन चीज़ों की रेलिवेंस पता चलती है। रेलिवेंस यहाँ पर रेगुलरिटी, कंटिन्यूटी की है और इंटेंट की है। बहुत सारे लोग पहले से तैयारी कर रहे हैं, लेकिन जो अभी भी शुरू हुए हैं ऐसा नहीं है कि वो बिल्कुल पीछे रह जाएंगे। कई सारे लोग एकदम से उठ के भी prelims क्लियर कर सकते हैं, बशर्ते उनमें इंटेंट हो और उनमें इसको क्लियर करने के लिए जो कह सकते हैं पैशन है, सेक्रीफाइस करने की जो क्षमता है वो अगर रिक्वायर्ड जो है वो अगर वो प्रोसेस करते हैं या फिर करने को तैयार हैं तो बिल्कुल अभी भी cutoff क्लियर किया जा सकता है। बाकी कई बार मेंबर्स के डाउट भी होते हैं, तो जिन लोगों ने फुल पेड ग्रुप ज्वाइन किया है उनको डाउट क्लियरेंस ग्रुप का भी सपोर्ट दिया जाता है। आप अपना डाउट क्लियरेंस यहाँ पर कर सकते हैं। कोई भी आपका डाउट है हमारे कंटेंट में से, UKPSC के syllabus में, यूके स्पेशल में कोई डाउट है, हिस्ट्री में किसी ईयर में डाउट है, ज्योग्राफी में किसी फैक्ट में डाउट है, कॉन्सेप्ट में डाउट है, तो आप वहाँ पर पुट कर सकते हैं। आप हमारे नोट्स में डाउट पूछ रहे हैं तो पिक भेज करके डाउट पूछ सकते हैं इसमें, है ना। तो आपका डाउट यहाँ पर तुरंत यहाँ पर सॉल्व किया जाता है। अब तो डेट वगैरह भी आ गई है, तो प्रायोरिटाइज करके UKPSC के ग्रुप में जितने भी डाउट पूछे जाएंगे उनको सॉल्व किया जाएगा। बाकी जो लोग डिस्कशन ग्रुप का पार्ट नहीं है, मान लीजिए आप ओनली UKPSC स्पेशल material वाले ग्रुप में आपको कोई डाउट लग रहा है मटेरियल में से, तो इस गिवन नंबर पर आप अपनी क्वेरी भेज सकते हैं। इसमें थोड़ा पेशेंट पेशेंस रख करके आपको इसमें देखना पड़ेगा, क्योंकि 24 आवर तक इसमें लग सकते हैं डाउट सॉल्व करने में, उतना पेशेंट आपको रहना पड़ेगा। आप केवल और केवल टेक्स्ट मैसेज के माध्यम से यहाँ पर डाउट भेज सकते हैं, इसमें कॉलिंग अलाउड नहीं है। बाकी जो लोग डिस्कशन ग्रुप में हैं उस उनके लिए पूरा एडमिन पैनल नियुक्त किया जाता है, क्योंकि ऑब्वियसली बात है वो एक्स्ट्रा फी भी पे कर रहे हैं, तो उनको पर्सनलाइज सपोर्ट दिया जाता है। आपका डाउट जो है विद इन सिक्स आवर्स दिन के समय में वर्किंग आवर्स में सॉल्व करके बताया जाता है, ठीक है। तो इस तरीके से डेली सिक्स आवर्स की STRATEGY आपको फॉलो करना शुरू कर देना चाहिए UKPSC के लिए, ठीक है। All the best.